Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So friends, जैसा कि आप देख सकते हैं मैं UPPSC के ऑफिशियल वेबसाइट पर आ गया हूं। ऑफिशियल वेबसाइट ऊपर आप देख सकते हैं U P P S C dot U P dot N I C dot in है। तो फ्रेंड्स, UPPSC की तरफ से एक बहुत ही ज़बरदस्त अपडेट यहाँ पर आ चुकी है। नई अपडेट यहाँ पर आ गई है, स्टाफ नर्स सिस्टर ग्रेड टू से जुड़ी हुई यहाँ पर अपडेट यहाँ पे आ गई है। तो क्या अपडेट यहाँ पर आई है, इसकी पूरी इन्फॉर्मेशन हम आपको इस वीडियो में प्रोवाइड करने वाले हैं। तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखें और अगर अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं या फिर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फ्रेंड्स, चलते हैं डायरेक्टली अपडेट की तरफ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन यहाँ पर जारी हो चुका है। क्या नोटिफिकेशन आया है, सबसे ऊपर ही यहाँ पे दिया हो नोटिफिकेशन। यहाँ पर notice regarding document verification for staff nurse sister grade two male female in advertisement number A four E अब one twenty twenty one UP medical health services department oblique medical education and training department oblique K G M U. तो यहाँ पर ये नोटिफिकेशन जारी हो चुकी है। स्टाफ नर्स से जुड़ी हुई यहाँ पर ये जानकारी आ चुकी है। तो यहाँ पर जो क्या इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आई है, इसको यहाँ से इस नोटिफिकेशन को हम ओपन कर लेंगे। नोटिफिकेशन यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। सभी कैंडिडेट्स के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन रहने वाली है। तो नोटिफिकेशन यहाँ पर ओपन हो चुकी है, आप सभी लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं ऊपर लिखा हुआ है कार्यालय लोक सेवा आयोग उत्तर प्रदेश। यहाँ पर नोटिफिकेशन संख्या दे दी गई, विज्ञप्ति यहाँ पे जारी की गई। क्या नोटिफिकेशन आई है, एडवर्टीजमेंट क्या जारी किया गया, तो आप सभी लोग देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है साफ साफ, आयोग द्वारा स्टाफ नर्स सिस्टर ग्रेड टू परीक्षा 2021 का नवीन औपबंधिक चयन परिणाम तेईस अगस्त 2022 को जारी किया गया है। तो आप सभी लोगों को पता है कि आप अभी एक री रिजल्ट जल्दी ही में जारी किया गया था तेईस अगस्त को। तो यहाँ पर जो तेईस अगस्त को री रिजल्ट जारी हुआ उसके बाद यहाँ पर उसमें कुछ चेंजेस हुए थे, जिसमें कि आप सभी लोगों को पता है कि चौवन कैंडिडेट्स बाहर किए गए थे, उनको हटा दिया गया था और उसकी जगह पर 146 नए कैंडिडेट्स को इस लिस्ट में शामिल किया गया था, जिनका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन अभी तक नहीं हुआ था। तो फाइनली उससे जुड़ी है अपडेट है और पुराने कैंडिडेट्स के लिए भी यहाँ पर एक बड़ी अपडेट है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जारी किया गया था। आगे लिखा नवीन चयन परिणाम में 146 नए चयनित अभ्यर्थी हैं जो पूर्व में दिनांक चार एक दो हज़ार बाईस को जारी चयन परिणाम में सम्मिलित नहीं थे, यानी कि जो चार जनवरी को जारी हुआ था रिजल्ट पहली बार, उसमें वो शामिल नहीं थे। उसके बाद एक सौ छियालीस कैंडिडेट अभी तेईस अगस्त में शामिल किए गए हैं चौवन कैंडिडेट्स को हटाकर। उसके अलावा यहाँ पर लिखा गया उक्त के अतिरिक्त 104 ऐसे अभ्यर्थी हैं जिनके द्वारा पूर्व में आयोग कार्यालय में उपस्थित होकर अभिलेखों का सत्यापन नहीं कराया गया। उक्त समस्त 250 अभ्यर्थियों के अभिलेखों का सत्यापन आयोग कार्यालय द्वारा कराया जाना है। तो यहाँ पर 104 ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका नाम एक सौ जैसे देख सकते हैं चार एक दो हज़ार बाईस को जो रिजल्ट जारी हुआ था उसके बाद डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए बुलाया गया था जिन कैंडिडेट्स को, उसमें से 104 ऐसे कैंडिडेट्स थे जिन्होंने डॉक्यूमेंट्स का वेरिफिकेशन नहीं करवाया था। क्यों नहीं करवाया था, किसी कारणवश छूट गए थे या नहीं करा पाए थे, तो उन सभी 104 कैंडिडेट्स को भी यहाँ पर साथ में मौका दिया जा रहा है। तो टोटल 146 प्लस 104 कैंडिडेट्स को मिलाकर 250 कैंडिडेट्स का डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन यहाँ आयोग द्वारा कराया जाना है। तो यहाँ पर कैसे कराना है, क्या होगा, स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे बता दिया गया है। दिया गया है उक्त समस्त अभ्यर्थी यानी कि दो जो 250 अभ्यर्थी हैं, आयोग की वेबसाइट, तो यहाँ पे वेबसाइट बता दी गई है U P P S C dot U P dot N I C dot in के होम पेज पर click here to download document verification form set for staff nurse sister grade two male female in advertisement number इतना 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 और medical health services department, medical education and training department oblique K G M U पर क्लिक करके जन्म तिथि, लिंग, निवास, श्रेणी इत्यादि सबमिट करें। पूर्व में भरे, उसके बाद जब इतना सबमिट करेंगे, लॉगिन करेंगे, लॉगिन करने के लिए फिर उसके बाद सबमिट करके पूर्व में भरे गए ऑनलाइन फॉर्म सेट, जो आपने इससे पहले आप फॉर्म भरा था, आवेदन जिसमें कि आप देख सकते हैं आवेदन पत्र, प्रमाणीकरण प्रपत्र, देशना पत्र एवं अंक तालिका विवरण को मुद्रित करके उसके साथ समस्त शैक्षिक अभिलेखों, प्रमाण पत्रों की स्वप्रमाणित प्रतियों का एक सेट तैयार कर उस फॉर्म सेट के प्रत्येक पृष्ठ पर निर्धारित स्थान पर हस्ताक्षर करके एवं राजपत्रित अधिकारी द्वारा अभिप्रमाणित फोटो दो प्रमाणित फोटो की दो प्रति सहित दिनांक 10 अक्टूबर 2022 को प्रातः 10 बजे आयोग परिसर प्रयागराज में गेट नंबर दो से प्रवेश, गेट नंबर तीन से प्रवेश करके सरस्वती भवन में पहुंचना सुनिश्चित करें। तो यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए बुला लिया गया है। आप लोगों की डेट्स यहाँ पे कंफर्म कर दी, 10 अक्टूबर को यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन है 250 कैंडिडेट्स का। प्रातः 10 बजे से गेट नंबर तीन कर पर जाएंगे और वहाँ से सरस्वती भवन में आपको अपना डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन कराना है। क्या क्या डॉक्यूमेंट लेकर जाना है, तो आप जब अपना फॉर्म सबमिट करेंगे, जैसे कि लॉगिन करते हैं, आप लॉगिन करके वहाँ से आवेदन पत्र यानी कि जो एप्लीकेशन फॉर्म होगा वो प्रमाणीकरण पर अटेस्टेशन फॉर्म, देशना पर इंडेक्स और मार्कशीट का जो विवरण भरा गया है उसको आपको प्रिंट कर लेना। उसके साथ सब जितने भी शैक्षिक अभिलेख हैं आपके वो लगाने हैं आपके उसके साथ, और प्रमाण पत्र जो भी हैं वो लगाना है। इन सबकी स्वप्रमाणित प्रतियों का एक सेट तैयार करें करके उस फॉर्म सेट के प्रत्येक पृष्ठ पर एक निर्धारित स्थान पर हस्ताक्षर कर दें। उसके बाद कर एवं राजपत्रित अधिकारी द्वारा अभिप्रमाणित फोटो की दो प्रति, इसके साथ साथ जो आप अपना जो स्व प्रमाणित करेंगे उसके बाद राजपत्रित अधिकारी द्वारा अभिप्रमाणित फोटो की दो प्रति सहित, यानी कि दो प्रतियां आपको फोटो की अभिप्रमाणित करानी होंगी। दिनांक 10 अक्टूबर को आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा। प्रातः 10 बजे से गेट नंबर 3 से सरस्वती भवन में आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होना है। अब यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लेकर जाना है, यहाँ पे देख सकते हैं क्या क्या लिखा हुआ है। सत्यापन के समय आवेदन पत्र के साथ निम्नलिखित अभिलेखों, प्रमाण पत्रों की मूल एवं स्वप्रमाणित छाया प्रतियां प्रस्तुत करें। तो इसमें आपका हाई स्कूल और इंटर की अंक पत्र एवं प्रमाण पत्र होना जरूरी है विज्ञान वर्ग के साथ। यहाँ पे साफ साफ इसे यहाँ पे मेंशन भी कर दिया। इस बार माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश से विज्ञान के साथ हाई स्कूल और इंटरमीडिएट परीक्षा का अंक प्रमाण पत्र एवं प्रमाण पत्र आपको देना होगा। साथ में आपको उत्तर प्रदेश नर्स तथा धात्री परिषद यानी कि यूपी स्टेट मेडिकल फैकल्टी का यूपी का नर्सिंग का रजिस्ट्रेशन होना जरूरी है। डिप्लोमा अथवा नर्सिंग स्नातक बीएससी उपाधि पुरुष अभ्यर्थी के लिए साइकेट्री का डिप्लोमा भी होना जरूरी है। तो यहाँ पे लिखा हुआ कि साफ साफ उत्तर प्रदेश नर्स तथा धात्री परिषद में रजिस्ट्रीकरण के योग्य सामान्य उपचारिका एवं प्रसूत प्रशिक्षण में डिप्लोमा अथवा नर्सिंग में स्नातक बीएससी उपाधि या पुरुष अभ्यर्थियों के लिए साइकेट्री का डिप्लोमा होना अनिवार्य है। तो यहाँ पे सारी चीज़ें क्लियर कर दी गई, इस बार किसी प्रकार का कोई डाउट ना रहने पाए। फिर यहाँ पे दिया गया third number point, Uttar Pradesh nurse Dhatri Parishad से नर्स और धात्री के रूप में रजिस्ट्रीकरण का प्रमाण पत्र है कि आपका यूपी नर्सिंग मिडवाइफ काउंसिल का रजिस्ट्रेशन होना अनिवार्य है। आरक्षण संबंधी अद्यतन निर्धारित प्रारूप पर जात प्रमाण पत्र, अगर आपका कास्ट सर्टिफिकेट आप आ, उसमें आते हैं आरक्षण लेते हैं रिजर्वेशन के अंतर्गत तो आपका कास्ट सर्टिफिकेट लगेगा। और कास्ट सर्टिफिकेट भी आपका प्रमाण पत्र छः माह से अधिक पुराना ना हो, यहाँ पे पहले ही मेंशन कर दिया गया है। फिर यहाँ पे लिखा गया है सरकारी सेवक सह कार्म या कार्मिक की स्थिति में सेवायोजक द्वारा अनापत्ति प्रमाण पत्र यानी कि आपको एनओसी अगर आप कहीं कार्यरत हैं या सरकारी कार्य कर रहे हैं तो वहाँ से आपको एनओसी लेनी होगी। फिर अगला दिया महिला अभ्यर्थी है तो पिता पक्ष की ओर से निर्गत आरक्षण संबंधी जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए। अगला पॉइंट दिया गया उत्तर प्रदेश सरकार के अंतर्गत संविदा के आधार पर कार्यरत स्टाफ नर्स चाहे वो पुरुष हो या महिला हो द्वारा मानक के अनुसार समक्ष पदाधिकारी द्वारा अनुभव प्रमाण पत्र यानी कि एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी आपके पास होना चाहिए। अगला पॉइंट यहाँ पे दिया गया है नाइन्थ में, अभ्यर्थी द्वारा प्रस्तुत प्रमाण पत्र अभिलेखों से यदि ऐसा पाया जाता है कि वह स्टाफ नर्स पद हेतु विज्ञापन की अंतिम तिथि तीन नौ दो हज़ार इक्कीस तक विज्ञापित अर्हताधारी नहीं करते तो उनका अभ्यर्थन निरस्त कर दिया जाएगा। तो ये बहुत ही बड़ी अपडेट यहाँ पर आ चुकी है। सारे डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर आपको बता दिए गए कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगने हैं, कैसे यहाँ पर आपको क्या प्रोसेस करना है इसको भी बता दिया गया है। डेट आपको बता दी गई है दस अक्टूबर को आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना है। तो ये 250 कैंडिडेट्स हैं, इसमें आपको पहले मैं एक बार फिर से कंफर्म, एक सौ छियालीस नए कैंडिडेट्स हैं और 104 पुराने कैंडिडेट्स हैं यहाँ पर, जिनका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन उस समय नहीं हो पाया था या नहीं कराया था, वो प्लस ये मिला के टोटल 250 कैंडिडेट का डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होना है। तो जैसा कि मैंने पहले भी बोला था कि जल्द यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन का प्रोसेस भी हो, आने वाली है। तो यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन का प्रोसेस स्टार्ट होने वाला हो चुका है, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा। अब यहाँ पर जल्द ही, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं, तो अब जल्द ही इससे उम्मीद लगाई जा सकती है कि ज्वाइनिंग की प्रक्रिया भी आप लोगों की स्टार्ट हो जाएगी। तो अक्टूबर में डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद यहाँ पे ज्वाइनिंग की प्रक्रिया यानी कि अक्टूबर में स्टार्ट होने की उम्मीद यहाँ पर दिखने लगी है। तो फ्रेंड्स, ये पूरी अपडेट मैंने यहाँ पे इस वीडियो में कवर कर दी है। आई होप ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव रहेगा। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।